हेलो फ्रेंड्स, आज मैं AAO जो कि तीन तारीख को एग्ज़ाम हुई थी तो मैं उसका GS Paper-2 का क्वेश्चन पेपर आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग एनालिसिस करेंगे कि जो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का एग्ज़ाम हुआ वो BPSC के लिए क्या नया संकेत की ओर दर्शाता है, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि चाहे एग्ज़ाम BPSC का हो या सीडीपीओ का हो या एएओ का हो या BPSC असिस्टेंट प्रोफेसर का हो, सब का जो एग्ज़ाम पैटर्न जो होता है वो बिल्कुल बराबर ही होता है। लेकिन उसमें अभी जो है, जो BPSC है एक ऐसा मुकाम पर है कि इसमें बहुत सारे बदलाव देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि उसमें हिस्ट्री सेक्शन में जबकि पहले पाँच क्वेश्चन पूछे जाते थे, अब उसमें बदलाव किया, उसमें चार क्वेश्चन ही पूछे गए। अब हम लोग दूसरा सेक्शन का बात करते हैं। तो GS Paper-2 में आपको भी पता होगा कि तीन सेक्शन होते हैं जो कि तीन सौ, टोटल तीन सौ मार्क्स के होते हैं। आपको इसमें पता होना चाहिए कि हर सेक्शन से आपको पहले सेक्शन से तीन क्वेश्चन, दूसरे सेक्शन से आपको तीन क्वेश्चन और तीसरे सेक्शन से आपको दो क्वेश्चन करने हैं। तो फ्रेंड्स, आप उसका इंस्ट्रक्शन भी आप देख सकते हैं क्या लिखा है कि खंड क और खंड दो से तीन तीन प्रश्न करने और खंड तीन से दो प्रश्न का चयन करना है। तो परीक्षार्थियों को क्या बोला जाता है कि यथासंभव अपने शब्दों में ही आपको उत्तर देना है। और ये जो प्रश्न होता है हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में होता है। अगर आपको हिंदी में कोई त्रुटि नज़र आती है तो आप इंग्लिश में इसको पढ़ सकते हैं। और दूसरा फ्रेंड्स ये बोलता है कि खंड आप क स्टार्ट कर रहे हैं या ख स्टार्ट कर रहे हैं तो आप पूरा कंप्लीट करें। मतलब खंड क स्टार्ट किए तो उसका तीनों क्वेश्चन लिख लिए, जो भी लिखना है आपको। खंड ख स्टार्ट किए तो तीनों लिखना है, खंड ग स्टार्ट किए तो दो प्रश्न जो है वो आपको लिखना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है और कैसे हम लोग BPSC के लिए सीख हो सकता है। तो जैसा कि हम लोगों को पता है कि सेक्शन ए मतलब GS Paper-2 का सेक्शन ए में हमेशा इंडियन पॉलिटी जो है पॉलिटी सेक्शन का क्वेश्चन होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या पूछा गया है। पहला क्वेश्चन है, क्या मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एक दूसरे के सहायक तथा पूरक है? अपने उत्तर के पक्ष में तर्क दीजिए। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जब भी संविधान बना तो वहीं से क्या हुआ था, मौलिक अधिकार बढ़ा है या नीति निर्देशक तत्व बढ़ा है, इस पे बहुत सारे विवाद चलते आया, जो कि पहले देखने को मिला कि मौलिक अधिकार बढ़ा है, फिर कुछ देर के बाद पता चला कि नीति निर्देशक पता है, फिर अंत में जाकर क्या पता चला था कि मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व एक दूसरे के समन्वयक है। तो ये प्रश्न, ये जो क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन पूछना भी लाजमी है और ये क्वेश्चन जो है ईजी मोड पे हम लोग देख सकते हैं। ये क्वेश्चन जो है बहुत ही आसान है, क्योंकि आप ये सिंपल से अगर आप मौलिक अधिकार नीति निर्देशक तत्व पढ़ रहे हैं तो एक दूसरे के साथ कैसे पूरक है, यह क्वेश्चन आपको पढ़ना ही पढ़ना है। तो इसलिए पॉलिटी सेक्शन का जो पहला क्वेश्चन है बहुत ही आसान किस्म का क्वेश्चन है।
चलिए फ्रेंड्स दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। गठबंधन की राजनीति तथा आर्थिक उदारीकरण के कारण संघवाद भारतीय राजनीतिक प्रणाली की प्रमुख विशेषता बन गया है, टिप्पणी करें। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जान ही रहे हैं कि बिहार में गठबंधन की सरकार जो हो रही है, उसके बाद आप महाराष्ट्र में भी देख सकते हैं, तो यहाँ पे गठबंधन और गठजोड़ और टूट दल बदल बहुत सारी चीज़ देखने को मिलता है। तो वहीं पे बोल रहा है क्वेश्चन है कि गठबंधन की राजनीति तथा आर्थिक उदारीकरण के कारण संघवाद भारतीय राजनीतिक प्रणाली की प्रमुख विशेषता बन गई है। तो फ्रेंड जैसा कि हम लोग क्या जानते हैं कि जो बीजेपी का दल है वो एनडीए है और कांग्रेस का दल यूपीए है। तो एक तरह से क्या होता है, संघवाद में भी क्या होता है, संघवाद में क्या होता है कि दो मेन लीड में होते हैं। तो इसमें भी गठबंधन की राजनीति और जो उसका आर्थिक उदारीकरण है, तो उस कारण से संघवाद जो है भारत की प्रमुख विशेषता हो गया है। क्योंकि अब क्या हो रहा है कि एक विचारधारा का एक आदमी है, दूसरा विचारधारा का दूसरा आदमी है, तो जब आपस में हो रहा है तो क्या अगर कोई भी लोकतंत्र अगर सही मायने में उचित देखा जाता है वो दो दलीय ही होते हैं। तो दो दलीय गठबंधन में भी देखने को मिल रहा है कि एक इधर बीजेपी का जो एनडीए है वो है, दूसरा यूपीए का कांग्रेस, तो उसके बारे में आपको ये सब लिखना पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि मुख्यतः भारतीय राजनीतिक दल विचारधारी की बजाय अधिक यथार्थवादी हो गए हैं, जिससे दल की सीमाएं अति लचीली एवं प्रवेश योग्य हो गई है, टिप्पणी करें। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जो है देखना और ये क्वेश्चन आना बहुत ही लाजमी हो चुका था, क्योंकि अगर आप देख सकते हैं क्या मुकेश सहनी के पार्टी का क्या हुआ कि अपना विचारधारा छोड़ के सारे लोग बीजेपी में मिल गए। फिर हम लोग देख सकते हैं नीतीश कुमार की सरकार को क्या हुआ, अपनी विचारधारा जो भी था छोड़ के फिर राजद में मिल गए। तो उसके बाद आप देख सकते हैं महाराष्ट्र का क्या सीन हुआ। तो आप इधर उधर सब देख रहे हैं तो सब लोग क्या अपने जो आइडियोलॉजी है उस पर नहीं चल रहे हैं, सब लोग कुर्सीधारी हो चुके हैं। जहाँ भी उन्हें प्रॉफिट मिले, जहाँ भी उनका हित हो, वह उसके हिसाब से अपने आप को बदल लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको उसके बारे में देखना है, क्या आपको अभी का जो सिनेरियो है क्या उसके तरफ लचीला झुक रहा है। लेकिन फ्रेंड्स आपको इतना नकारात्मक तो दिख रहा है, लेकिन आपको अपने उत्तर प्रश्न उत्तर पुस्तिका में ये सब चीज़ें नहीं लिखनी है, आपको आलोचनाएं करनी है, लेकिन अंत में आप इसको सकारात्मक रूप में देख सकते हैं और इसको सकारात्मक रूप में ही लिखना होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि जातीय राजनीति में भारतीय राजनीति में एक वर्चस्व एवं निरंतरता की स्थिति प्राप्त कर ली है, इस कारण का बिहार के समसामयिक राजनीतिक घटनाक्रम के विशेष संदर्भ में वर्णन कीजिए। तो फ्रेंड भारत में राजनीति में जाति का क्या उसका योगदान है, क्या प्रभाव है, उसके बारे में ये टॉपिक है और आपको ये पढ़ना ही पड़ेगा। अब बिहार में जानते ही हैं कि यहाँ पे जो जाति है ये सबसे बड़ा सूचक है किसी पार्टी का। जैसे अगर आप राजद का बात करें, आरजेडी का बात करें तो उसमें यादव का जितने भी हैं उधर है। अगर आप नीतीश कुमार का पार्टी की बात करें तो कुर्मी का है और बीजेपी का बात करें तो सवर्ण है। तो फ्रेंड्स, तो कहीं ना कहीं ये जो बदला हुआ है कि राजजातीय राजनीति भारतीय राजनीति में ज़्यादा वर्चस्व है और निरंतर स्थिति प्राप्त कर लिया है, तो ये कहीं ना कहीं गलत की ओर इशारा करता है। लेकिन आपको यहाँ पे दिखाना भी पड़ेगा कि नहीं, ऐसा बात नहीं है, क्योंकि आप जाति से ही नहीं जाता है। क्योंकि अगर आप देख सकते हैं कि कभी-कभी क्या होता है, जहाँ पे जिस क्षेत्र में बहुलता अगर यादव का हो तो वहीं पे दोनों कैंडिडेट, चाहे बीजेपी हो या आरजेडी हो, तो अपना कैंडिडेट क्या है वो उसी कैटेगरी का ही निकालते हैं और कहीं ना कहीं माइनॉरिटी और मेजॉरिटी बेसिस पर ही खेल खेला जाता है। तो आपको इस बारे में लिखना है। तो कहीं मिला जुला के जो पॉलिटी का सेक्शन है, ये क्वेश्चन जो है, जो बुक का जो है, जो कोर सब्जेक्ट है उससे ही पूछा गया, कोई भी बाहर का क्वेश्चन नहीं पूछा गया, इसलिए इसको हम लोग इजी टू मॉडरेट के मोड में ही रखते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग दूसरा सेक्शन में बात करते हैं। जो दूसरा सेक्शन होता है इसमें आपको economy plus geography plus Bihar specially, मतलब ये तीनों का कंटेंट मिला रहता है। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया है। पांचवा क्वेश्चन है कि भारत में हरित कृषि क्रांति का कृषि के विकास पर पड़ने वाले प्रभाव का आलोचनात्मक परीक्षण करिए। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन हमेशा बार बार ही पूछा ही जाता है और ये क्वेश्चन बहुत ही सरल है कि भारत में हरित क्रांति पर कृषि पर जो विकास का जो प्रभाव पड़ा है उसके बारे में आपको लिखना है, आलोचनात्मक करना है कि जी आलोचना में क्या कर सकते हैं। उर्वरता हट गया, बहुत सारे पूरे देश में, मतलब पूरे क्षेत्र में नहीं हो पाया, कहीं से ये पंजाब हरियाणा के क्षेत्र में हुआ, तो आपको इसके बारे में आप पढ़ेंगे तो ये आराम से आप उत्तर कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि जनसंख्या वृद्धि वरदान एवं अभिश्राप दोनों है, भारत के परिप्रेक्ष्य में महत्वपूर्ण उदाहरण द्वारा इस कथन की समीक्षा करिए। तो फ्रेंड्स, ये जिस प्रकार से यूपीएससी में ऐसे पूछा जाता है कि जनसंख्या वृद्धि वरदान एवं अभिशाप है, उसके बारे में भारत के परिप्रेक्ष्य में लिखना, तो ये बहुत ही आसान टॉपिक है, आप इसको आराम से अपने उत्तर पुस्तिका में लिख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, बिहार और गन्ना का बात नहीं हो तो ऐसा हो नहीं सकता, इसलिए क्वेश्चन देखने को ये मिलना लाजमी था कि बिहार में गन्ने की खेती का भौगोलिक मूल्यांकन कीजिए और बिहार में इसके भविष्य के विकास को प्रदर्शित करिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि जानते हैं कि जो बिहार में जो गन्ना है वो ज़्यादा पश्चिमोत्तर एरिया, मतलब कि वेस्ट चंपारण आपको मिलेगा, देखने को मिलेगा, फिर आपको ईस्ट चंपारण में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ज़्यादा गढ़ था गन्ने का। लेकिन अभी देखा जा रहा है कि हाल की स्थिति में गन्ने की जो स्थिति थी, मिल थी, सब बंद हो चुके थे, बहुत कम ही मिल ऐसे थे जो चल पा रहे थे। तो आपको उस पर किस तरह से विकास हो रहा है, क्या सरकार उसके लिए स्टेप उठा रही है, आपको उसके बारे में सब कुछ लिखना है। ये भी क्वेश्चन आपको, अगर आप सेक्शन टू देख रहे हैं, सेक्शन वन से कंपेयर में बहुत ही आसान देखने को अभी तक मिल रहा है।
अब अगला क्वेश्चन आठवां देख रहे हैं कि भारत में जनजाति के भौगोलिक वितरण का विवरण दीजिए तथा उनकी सर्वनिष्ठ समस्याओं एवं उनके समाधान के उपायों का परीक्षण करिए। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जो विभिन्न भारत के भौगोलिक जो जनजाति हैं, कहाँ पे कौन से जनजाति रह रहे हैं, किस प्रकार से अपना जीविका कर रहे हैं, उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। जैसे अंडमान निकोबार में क्या होता है, सोमपेन है, उसके बाद आप बिहार में देखिएगा तो भूमिज है, और आपको मध्य प्रदेश में भील नज़र आएगा, गोंड नज़र आएगा, फिर आपको इधर अगर आप संथाल नज़र आएगा, आपको झारखंड में देखते हैं तो उसका क्या भौगोलिक स्थिति आपको वहाँ पे दिखाना पड़ेगा, एक मैपिंग बना के वहाँ पे दिखाना पड़ेगा। फिर उसको क्या क्या दिक्कतें आ रही है, दिक्कतें क्या हो रही है कि डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, मतलब जंगल का कटाव होता है तो कहीं ना कहीं जो सरकार है उसमें हस्तक्षेप हो रहा है। जो नगरीकरण है, जो शहर के लोग हैं वो कहीं ना कहीं जो उनके ट्रेडिशन है, परंपराओं को अहित पहुँचाते रहते हैं। तो इस सब के बारे में क्या समस्या है, उसका क्या समाधान करना है, तो ये भी लिखना, ये भी बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग तीसरा सेक्शन की ओर जाते हैं। तो तीसरा सेक्शन में क्वेश्चन क्या होता है कि आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी से पूछा जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन पूछा गया है कि दुनिया के साथ साथ भारत के भी अंतरिक्ष शोध में शामिल होने पर प्रश्न है कि इस पर क्या फ़ायदे और नुकसान भविष्य में होने को है। इस संदर्भ में तर्कसंगत समझ का गहराई से खाका दीजिए और इसकी व्याख्या करिए। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि भारत भी अंतरिक्ष शोध में क्या हो रहा है कि वो इंटर कर चुका है, तो उसमें क्या भारत को इसमें फ़ायदा मिलेगा, क्या नुकसान मिलेगा, आप इसको बारे में दिखाना पड़ेगा। ये बहुत ही करंट टॉपिक से है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, आपको इसमें दिखाना पड़ेगा और आपको हमेशा उत्तर में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ही बात करना होगा। चलिए फ्रेंड्स, अब अगला क्वेश्चन देख। अगला क्वेश्चन है कि विज्ञान एवं तकनीकी ने हमें चल घातकी विकास दिया, परंतु उसी समय में परमाणु व कोरोना वायरस जैसे विस्फोटकों द्वारा इस पृथ्वी से मानव जीवन को मिटा देने वाली काली भयावह छाया भी दी है। विज्ञान व तकनीकी के इस विपरीत कलागत भूमि का विस्तारपूर्वक समाधान कीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको उत्तर में लिखना है कि मतलब कि विज्ञान और तकनीकी कहाँ तक जो है वरदान है और विज्ञान तकनीकी कहाँ तक ये अभिशाप है। तो फ्रेंड्स, आप लोग सोचते होंगे बचपन में हमेशा ये सब उत्तर का प्रयोग करते थे कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहाँ तक वरदान हो रहा है, कहाँ तक इसको अभिशाप के रूप में माना जाता है। बस उसी को उदाहरण देके आपको बताना है कि कैसे कैसे भारत के जो विश्व का जो विकास के जो सोचने का नज़रिया है किस प्रकार से बदल रहा है और जिस प्रकार से कोरोना सब आया तो कैसे भारत और विश्व पर क्या इफेक्ट किया उसके बारे में लिखना है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन कैसा है कि हमारी दुनिया के वर्तमान समय में एक प्राकृतिक रोबोट मानव और एक आधुनिक कृत्रिम रोबोट की प्रकृति पर व्यवहारिक गुणता विगुणता के आधार पर विश्लेषणात्मक एवं विस्तृत व्याख्या करिए। तो फ्रेंड, जैसा कि हम लोग क्या है, एक प्राकृतिक रोबोट है। प्राकृतिक रोबोट मतलब भगवान ने जो बनाया, मतलब हम लोग जो है, और आधुनिक कृत्रिम रोबोट जो हम लोग बनाते हैं रोबोट वोबोट, वो प्रकृति, तो मतलब दोनों में गुण अवगुण में क्या अंतर है उस पर विश्लेषणात्मक करिए। तो फ्रेंड्स, कभी भी आपको इस पर उत्तर लिखना है तो हमेशा जो सर्वोपरि है, भले कैलकुलेटर आपको सही कैलकुलेट करके दे दे, बड़े बड़े संख्या में कैलकुलेट कर दे, लेकिन इसको बनाने वाला कौन है, कहीं ना कहीं मनुष्य है। तो कहीं ना कहीं जो हमेशा सुपीरियर होता है वो मनुष्य ही होता है। उसके गुण अनुगुण में वही बात है कि वहाँ पे एक्यूरेसी ज़्यादा देखने को मिलेगा, भारत में जो मानवीय गलतियाँ हैं वो ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो आपको इसके ऊपर आपको उत्तर लिखना पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स, अब आखिरी क्वेश्चन देखते हैं कि बिहार मस्तिष्क का विज्ञान व तकनीकी के क्षेत्र में देश व विदेश स्तर पर क्या योगदान रहा है, प्रमुख उदाहरणों सहित पिछली शताब्दी से वर्तमान समय तक अपना पूर्ण ज्ञातत्व निविष्ट कीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा जो बिहार मस्तिष्क मतलब बिहार के लोग विदेशों में जाकर कहाँ कहाँ क्या कृत्रिम छाप छोड़ रहे हैं उसके बारे में लिखना। जैसे कि अभी आप आधुनिक रूप में उदाहरण दीजिएगा तो खान सर पटना बिहार के हैं, आप यहाँ आनंद सर जो मिशन थर्टी के सुपर थर्टी के हैं वो बिहार के हैं, सत्य मंडेला पटना के हैं। तो मतलब कि इस तरह के कौन-कौन से लोग हैं जो बिहार से लेके मतलब कि पूरा विश्व में व्याख्याती हुए कि वशिष्ठ नारायण को उदाहरण दे सकते हैं, आप यहाँ आर्यभट्ट को उदाहरण दे सकते हैं, मतलब नंदलाल बसु, नंदलाल बसु बोस जो थे चित्रकला थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो मतलब कि बिहार का जो मस्तिष्क है वो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, मतलब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कहाँ देश और विदेश में क्या-क्या योगदान दिया है, आपको उसके बारे में चर्चा करना। तो फ्रेंड्स, कहीं भी देखा जाए तो यहाँ पे अभी हम लोगों ने जो एनालिसिस किया तो सबसे जो टफ सेक्शन था, जो कि आप कह नहीं सकते हैं कि किस प्रकार से वो क्वेश्चन साइंस एंड टेक्नोलॉजी ही रहा है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोगों ने देखा कि जो हम लोग क्या इसमें एनालिसिस कर सकते हैं कि जो GS Paper-2 जो कि AAO assistant audit officer का जो एग्ज़ाम हुआ, उसमें अगर आप BPSC में कंपेयर करें तो इस सेक्शन में भी अगर आप पॉलिटी सेक्शन देखते हैं तो वो ही जो बुक में दिया गया है उसी टॉपिक से पूछा गया, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरी सेक्शन में अगर हम economy geography plus science Bihar special का बात करें तो वो भी मिला जुला करके ठीक ही क्वेश्चन दे, कृषि के बारे में पूछा, जनसंख्या के बारे में पूछा, आपसे हरित क्रांति के बारे में पूछा, गन्ना उद्योग के बारे में, ये सब मतलब आम टॉपिक है, आपको पढ़ना ही पढ़ना है, तो ये भी आपसे हैंडल हो सकता है। लेकिन जो तीसरा सेक्शन था साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्रिटिकली था, थोड़ा सा डायनेमिकली था और आपको यहाँ पे मेहनत करने की अति आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, अब मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अगले वीडियो के साथ। तो friends, thank you and have a nice day.